Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi और उनके सामने होंगे भारतीय मौलाना Sajid Rashidi और इन दोनों के बीच में होगी जबरदस्त डिबेट। ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं, जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था और बहुत सारे मैसेजेस किए थे, तो इसे भी अंत तक देखें। और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
तरह के कुछ सबूत है कि 500 साल पहले, 800 साल पहले जो इमारतें हुआ करती थी, कुछ चीजें इस तरह की हैं, लेकिन उनको सबूत नहीं माना जा सकता। वो काफी सबूत नहीं इस बात को कहने के लिए कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी है। ये सारा कुछ बाकायदा पब्लिक डोमेन में मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अंदर। तो मेरा मानना ये है कि कुछ लोगों ने इसको बाकायदा हवा दी और ये कहा कि साहब हमारा मंदिर तोड़ा गया। ये वो तारीख है जो बंटवारे के बाद में यूरोपियन हिस्टोरियन जो थे, उन्होंने कहा कि भाई देखो हमें तो निकाल दिया गया हिंदुस्तान से, लेकिन लाओ इनके बीच में एक ऐसी हिस्ट्री छोड़ जाते हैं कि पूरी रहती दुनिया तक कयामत तक ये लोग लड़ते रहे आपस में। हिंदू कहे ये हमारा है, मुसलमान कहे ये हमारा है, और कुछ बेचारे कमअक्ल लोग उसी बात को लेकर चल रहे हैं और लड़ाई चल रही है। अभी जैसे आपने ज्ञानवापी का जिक्र किया, कुछ लोग ज्ञानवापी में चले गए, कुछ लोग जो है ताजमहल पे भी चले गए कि साहब ताजमहल तो जो है ये तेजो महल है। तो ये तो देखो चलता रहेगा। जहां घर में दो भाई होते हैं, दो बर्तन होते तो खड़कते तो हैं ही, वो खड़क रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन हमारे देश का जो संविधान है, हमारे देश की जो जुडिशरी है, वो बिल्कुल अपनी जगह सही काम कर रही है। और देखिए बाबरी मस्जिद का एक मुकदमा इतना लंबा लंबित था जिसको देखकर मुसलमान भी तंग आ गया था। जैसे कई बार आदमी होता है ना कि अपने अपने फैसले, अपने कोर्ट के मुकदमे को लेकर आदमी तंग आ जाता है और कहता है मियाँ ये चाहे मेरे खिलाफ ही हो जाए लेकिन हो जाए। इस तरह की पोजीशन हो गई थी मुसलमानों की भी। जो भी हुआ, हालांकि वो जगह राम मंदिर को दे दी गई, राम मंदिर बन भी गया, लेकिन एक मुसलमान ने खड़े होकर ये नहीं कहा होगा कि लाओ अब हम तहरीक चलाएंगे राम मंदिर क्यों बन गया। ऐसा कब नहीं हुआ हिंदुस्तान में। तो ये हिंदुस्तान की तारीख का पहला वाकया है कि मुसलमानों के खिलाफ, मस्जिद के खिलाफ फैसला आया और मुसलमानों ने इसको बसरो चश्म कबूल किया और कोई किसी तरह का हाय हुल्ला, कोई किसी तरह की कोई तहरीक करने की बात नहीं हुई।
मौलाना साहब, कई चीजों में हमने ये भी देखा कि यहूदियों से हमें पता नहीं मुसलमानों को क्या प्रॉब्लम है, उन्होंने क्या बिगाड़ा है यहूदियों ने। बार बार अभी आप देख रहे हैं कि इजराइल जो है वो बहुत थोड़ी सी तादाद है उनकी और मुसलमान जो है बहुत बड़ी तादाद में, और जो कुछ हो रहा है इस वक्त फलस्तीन और इजराइल के बीच में, सारे मुसलमान मिलकर जो है वो बदुआएं भी दे रहे होंगे यकीनन इजराइल को, लेकिन उसका कुछ बिगड़ नहीं रहा। क्या बात है, खुदा ने क्या मुसलमानों की सुननी छोड़ दी है?
नहीं, खुदा ने तो मुसलमानों की सुननी नहीं छोड़ी है, लेकिन मुसलमान ने हलाल खाना छोड़ दिया है।
दुआ या बद्दुआ कबूल होने के लिए अक्ले हलाल भी जरूरी है। रोजी का हलाल होना बहुत जरूरी चीज है दुआ के कबूल होने के लिए।
मौलाना साहब, आप लोग तो हर चीज को हलाल हराम पे ले जाते हैं। आप लोग तो पहले जो यानी जो स्कॉलर थे, इस्लामिक स्कॉलर, वो तो कहते थे जी मीडिया भी हराम है, कैमरा भी हराम है, पिक्चर बनाना भी हराम है। अब तो आप लोग यूट्यूब भी चलाते हैं, आपका अपना चैनल भी है यूट्यूब का, तो आपको नहीं लगता कि ये आप काफिरों वाला काम कर रहे हैं?
नहीं नहीं, देखिए, फिर उसको समझ लीजिए, मैं आपके व्यूअर्स को समझा दूं। फोटो बनाना और उसको बाकायदा जीनत के लिए घर में टांगना, फोटो बनाना, उसका प्रिंट निकालना और उसको जीनत के लिए घर में टांगना, ये शरीयत में हराम है। हराम मीन्स ये है, हदीस में आता है कि जिस घर में फरिश्ता, वो सॉरी फोटो, तस्वीर या कुत्ता पला हुआ हो, उस घर में नेकी का फरिश्ता दाखिल नहीं होता। यह हदीस है। इसलिए उलमा कहते हैं कि घरों के अंदर महज नुमाइश के लिए नहीं तस्वीर लगानी चाहिए। तो जो उस वक्त में तस्वीर पर फतवा था, वो इस पर फतवा आज भी है। वो फतवा कि अगर कोई आदमी तस्वीर टांगता है अपनी दीवारों पर, ऑफिस में या घरों में, तो वो गलत है, फतवा इस पर आज भी है। लेकिन अगर आपने मोबाइल में तस्वीर खींची और डिलीट मार दी, और तस्वीर खींची और डिलीट मार दी, या आपके पास मोबाइल में है, तो उस पर कोई किसी तरह की कोई बात नहीं, क्योंकि वो जो है इस तरह की चीजों में नहीं आता। तो ये कह देना कि साहब ये बातें उस वक्त जब आप लोग रिफॉर्म की बात करते हैं, जब आप लोग ये कहते हैं कि भाई इस तरह की बातें क्यों नहीं होनी चाहिए, अगर करते हैं तो कहते हैं ऐसा क्यों कर दिया, ये बड़ी अजीब बात है। भाई अगर रिफॉर्म हो रहा है और कुछ इस तरह की चीजों को जायज नजरिए से देखा जा रहा है तो उसमें बुराई क्या है? पहले LIC नहीं करा सकते थे, LIC के लिए जो है बहुत सारी बंदिशें थी, लेकिन मुफ्तियान कराम ने जब उसको देखा और हालात का जायजा लिया तो LIC को जायज भी करार दिया। बहुत सारी चीजें हैं।
मतलब हदीसें आप लोगों ने अपनी मर्जी की जमा कर रखी है, अपनी मर्जी से बना रखी है कि अगर पासपोर्ट के लिए पिक्चर चाहिए तो बना सकते हैं, लेकिन अगर अपने किसी घर के लोगों की पिक्चर अगर घर में लगा दे तो फरिश्ते नहीं आएंगे। मतलब फरिश्तों को क्या प्रॉब्लम हो गई पिक्चर से?
नहीं
पर्दा वर्दा करते हैं क्या?
नहीं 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 नहीं, सुनिए बात सुनिए। देखिए, ये हदीसें अपने मतलब की नहीं है। दीन जो है तीन चीजों में है। एक तो कुरान है, अल्लाह का कलाम है, उसकी तफसीर है हदीस, यानी मोहम्मद साहब ने जो उसको उसके बारे में बताया और अपनी जिंदगी में अमल करके दिखाया। उसके बाद में एक चीज आती है फिक़ा, यानी इन दोनों चीजों से जो मसाइल निकलते हैं हालात के एतबार से, उसको कहते हैं फिक़ा। उन मसाइल के एतबार से ही फतवा दिया जाता है। जब कोई आदमी कोई सवाल लेकर पहुंचता है किसी मुफ्ती के पास में, मुफ्ती का मौलवी के बाद में 3 साल का कोर्स अलग से होता है।
और मुफ्ती को ही फतवा देने का अधिकार है, मौलवी को नहीं है। मौलवी नहीं फतवा दे सकता। मौलवी हालांकि 8 साल लगाता है और उसके बाद मुफ्ती 3 साल लगाता है, तो उसके 11 साल हो गए, इसलिए अधिकार उसी को है। तो ये फतवा जब कोई सवाल लेकर जाता है तो जाहिर बात है जो शरीयत में जो मसला है वही मसला तो बताएगा मुफ्ती, मुफ्ती अपनी तरफ से तो बताएगा नहीं कुछ। तो ये जो मसाइल हैं ये हदीस से ही निकलते हैं और हालात के एतबार से जो भी जायज नाजायज होता है वो बता दिया जाता है। रही बात फरिश्तों की,
मगर जी जी,
देखिए फरिश्ते जो हैं नूरानी मखलूक हैं और फरिश्तों के बारे में इस तरह की बातें करना कि साहब उनको कब से तकलीफ होने लगी। हदीस में ये भी आता है कि जो आदमी मस्जिद में जाता है और उसका मुंह साफ नहीं होता, कच्चा प्याज या लहसुन खाकर जाता है, तो चूंकि मस्जिद तो फरिश्तों के रहने की जगह है, तो हदीस में आता है कि उसकी मुंह की बदबू से भी फरिश्तों को तकलीफ होती है। तो ये फरिश्ते तो नूर की मखलूक हैं, इनके बारे में इस तरह की बातें मैं समझता हूँ ज़ेब नहीं देता। बहरहाल आप जिस भी धर्म को मानते हैं, जिस भी अल्लाह को मानती हैं, वो अपनी जगह है, लेकिन ऐसी कोई बात करना जिससे किसी अल्लाह के मानने वाले को या फरिश्तों को मानने वालों को तकलीफ पहुंचे, सिर्फ
मैं उसी मजहब को मानती हूँ मौलाना साहब, मैं उसी मजहब को मानती हूँ जिसको आप मानते हैं, उसी अल्लाह को मानती हूँ।
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात,
लेकिन मेरी मेरी बात तो सुनिए ना। एमबीएस जो है वो भी उसी अल्लाह को मानते हैं।
बताइए।
एमबीएस ने तो ये कहा है कि ये हदीसें झूठी है और आधे से ज्यादा हदीसें जो है वो खुद गढ़ी हुई हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और मस्जिद में फरिश्ते होते हैं, वहां पे प्याज और लहसुन खा के नहीं जा सकते। हमारे यहाँ तो मस्जिदों में बच्चों का रेप तक हो रहा है, तो उस वक्त फरिश्ते क्या करते होंगे, आंखें बंद कर लेते होंगे क्या? मतलब क्या बात कर रहे हैं आप, यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है और एक पिक्चर लगाने से घर में फरिश्ते नहीं आएंगे।
अच्छा, एक मस्जिदों में, अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, नहीं नहीं नहीं, आपने आपने एक बहुत बड़ा एलिगेशन मस्जिद के लिए लगा दिया।
हाँ।
कौन सी मस्जिद में रेप हुआ है?
बहुत मस्जिदों में हमारे यहाँ तो अक्सर खबरें आती रहती हैं, मस्जिद में, मदरसों में, यहाँ पर इस किस्म की वीडियोस आती रहती है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं,
मैंने आपको पहले भी बात की,
नहीं, मदरसों को मस्जिद से अलग कीजिए। और अगर और नहीं नहीं, ये गलत कह रही हैं आप।
मस्जिद में भी होता है।
मस्जिद में रेप होने का कोई चांस है ही नहीं, क्योंकि वहां ना कोई बच्चा रहता है ना कोई इमाम भी अगर रहता है तो मस्जिद के बाहर हुजरे में रहता है, मस्जिद की हुदूद से अलग होता है उसका हुजरा।
अच्छा,
अगर इमाम इस तरह का गलत काम कोई करता भी है तो वो अपने हुजरे में करता है, मस्जिद में थोड़ा ही करता है, मुसल्ले में जाके थोड़ा ही करता है इस काम को। अल्लाह माफ करे हैं। तो ये कहना कि मस्जिदों में हो रहा है ये गलत है। मदरसों में इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही, बिल्कुल मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, लेकिन सवाल ये है कि मुसलमान के अमल का नाम इस्लाम नहीं है। इस चीज को क्यों नहीं समझते आप? अगर एक मुसलमान शराब पीता है तो वो जायज थोड़ा ही हो जाएगी, एक मुसलमान जिना करता है तो वो जायज थोड़ा ही हो जाएगा, एक मुसलमान बच्चों के साथ गलत फैली करता है, बदफैली करता है तो वो जायज थोड़ा ही हो जाएगा। वो मुसलमान का उसका अपना अमल है, चाहे वो मौलवी हो, चाहे वो हाफिज हो या डॉक्टर हो या इंजीनियर हो।
नहीं
डॉक्टर और इंजीनियर भी करते हैं इस काम को, लेकिन आप डॉक्टर इंजीनियर का नाम नहीं बताएंगे।
यहाँ तो मुसलमानों में बदफेली आम है, हर जगह, कहाँ नहीं हो रहा है बताओ मुझे आप। एक ऐसा शहर, नहीं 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 नहीं, आप मुझे एक ऐसा शहर बताओ, ये एक ऐसा मुल्क बताओ जहां बदफेली नहीं हो रही है।
मगर आप लोग तो।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi और Sajid Rashidi के बीच में ये डिबेट आपको काफी पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको काफी इंटरेस्टिंग लगेगी, जहां पे मौलाना साहब ने तो दिल जीत लिया ये कह के कि भारत में जैसे हिंदू मुस्लिम है, जैसे कि घर में दो भाई रहते हैं या बर्तन साथ में होते हैं तो वो खड़कते हैं, यानी दो भाई साथ में होंगे तो वो लड़ते ही हैं। वाह मौलाना जी, अब पता नहीं मौलाना जी ने ये बात कितने दिल से कही है। और जब Arzoo kazmi जी ने मौलाना से ये पूछा कि उनकी दुआ यानी मुसलमानों की दुआ कबूल क्यों नहीं हो रही, क्या अल्लाह उनसे नाराज है, तो मौलाना साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया कि मुसलमानों ने हलाल काम और हलाल खाना छोड़ दिया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।